हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में लेटेस्ट जो OPERATORS GAME किया गया उसके बारे में बताने जा रहा हूं और यहां पे काफ़ी खूबसूरती से PUMPING और DUMPING किया गया बड़े-बड़े OPERATORS के द्वारा और कुछ प्रमोटर्स के द्वारा भी, और वहां पे सिर्फ और सिर्फ रिटेल ट्रेडर को ट्रैप किया गया, रिटेल ट्रेडर को काफ़ी अच्छे तरीके से फंसाया गया। तो वो सब मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। और ये चीज़ मैं आपको क्यों बताने जा रहा हूं, ये चीज़ मैं आपको इसलिए बता रहा हूं ताकि इस तरह के OPERATORS GAME से आप खुद को बचा सके, खुद को आप उस तरीके से उन सारे स्टॉक्स में ट्रैप ना कर पाए। और यहाँ पे जिस स्टॉक के बारे में बात कर रहा हूँ वो स्टॉक सिर्फ नाइन मंथ में आपका टेन थाउजेंड परसेंट का रिटर्न दिया। जी आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, नाइन मंथ में टेन थाउजेंड परसेंट का, यानी अगर आप नौ महीने पहले यहाँ पे सिर्फ एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करते हैं तो नाइन मंथ बाद वो इन्वेस्टमेंट कितना हो जाता है, एक करोड़ का अमाउंट वो बन जाता। अब इतना ज़बरदस्त रिटर्न अगर हमें बीस से तीस साल में भी मिल जाए तो उसको बहुत बड़ा रिटर्न माना जाता है, लेकिन ये साल में मत, सिर्फ मंथ में इतना रिटर्न दे दिया है। और यहाँ पे ये रिटर्न किसी रिटेल ट्रेडर को नहीं मिला, सिर्फ और सिर्फ OPERATORS और बड़े प्लेयर्स को ये मिला है। तो चलिए इसके बारे में हम डिटेल से समझते हैं और ऐसा कौन से स्टॉक्स में हुआ उसको भी यहाँ पे हम देखते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और जिस स्टॉक के बारे में हम बात कर रहे थे उसका नाम क्या है, सबसे पहले आप नाम नोट कर लीजिए, क्रेसेंडा सॉल्यूशंस लिमिटेड, यही नाम है और इसके हम मंथली चार्ट पे आए हैं। तो अगर आप यहाँ पे गौर करेंगे तो इसी स्टॉक्स में आपका नाइन मंथ में टेन थाउजेंड परसेंट का रिटर्न देखने को मिला है। तो सबसे पहले ये गेम स्टार्ट कब हुआ है, ये गेम आपका जून दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हुआ है और इस टाइम पे इसका प्राइस कितना था, इस टाइम पे इसका प्राइस था आपका फिफ्टी पैसे के करीब, यानी एक रुपए से भी नीचे इसका प्राइस चल रहा था, इस प्राइस पे ट्रेड कर रहा था। उसके बाद अगले नाइन मंथ में पचास पैसे से इसका प्राइस इंक्रीज होके सीधे कहां पे पहुंच गया, डायरेक्ट आपका फिफ्टी रुपीज पे पहुंच गया। That means to यहां पे मुझे कितना परसेंट का रिटर्न मिला, टेन थाउजेंड परसेंट का रिटर्न मिला है, वो भी सिर्फ नाइन मंथ्स में। और मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि इतना जबरदस्त रिटर्न, तो यहाँ पे आपको सौ गुना यानी हंड्रेड टाइम्स, हंड्रेड परसेंट ने हंड्रेड टाइम्स का यहाँ पर रिटर्न मिला और टेन थाउजेंड परसेंट का रिटर्न मिला। अगर ये मुझे हंड्रेड टाइम्स का रिटर्न ट्वेंटी से थर्टी ईयर में भी मिल जाए तो ये बहुत बड़ा रिटर्न माना जाता है, जो कि मैंने ऑलरेडी आपको बताया, लेकिन ये रिटर्न सिर्फ और सिर्फ नाइन मंथ्स में दिया। अब ऐसा क्या रीजन था कि जून दो हज़ार इक्कीस से लेके अगले नाइन मंथ में इसका शेयर्स फिफ्टी रुपीज़ तक पहुंच गया। जरूर यहाँ पे कुछ ना कुछ बड़ा काम किया होगा, बड़ा इसको प्रोजेक्ट मिला होगा, इसका फाइनेंशियल ज़बरदस्त हुआ होगा, या फिर बिग कंपनी के द्वारा इसका एक्विजिशन किया होगा, कुछ ना कुछ मेजर चेंजेस जरूर हुआ होगा, इसलिए प्राइस इसका ज़बरदस्त अपसाइड की तरफ पकड़ा है। तो चलिए सबसे पहले हम इसके फाइनेंशियल्स को देख लेते हैं, इसके फंडामेंटल्स को एनालाइज कर लेते हैं। उसके बाद आपको ये चीज़ समझने में और आसानी होगी कि यहाँ पे ऐसा क्या किया गया जिसके कारण से इसका प्राइस सिर्फ नाइन मंथ में पचास पैसे से लेके आपका पचास रुपये तक पहुंच गया है। तो यहाँ पे हम लोग अब क्रिसेंडा सॉल्यूशंस लिमिटेड के फंडामेंटल्स को देखते हैं। अगर आप इसके फंडामेंटल्स को देखो तो मैक्सिमम चीज़ आपको जीरो जीरो या जीरो के करीब देखने को मिलेगा। ना ही इसमें टोटल रेवेन्यू कुछ देखने को मिलेगा, ना ही टोटल प्रॉफिट, ना ही कुछ आपको क्वार्टरली बेसिस पे कुछ देखने को मिलेगा। सारा कुछ अगर आप देखेंगे तो जीरो के आसपास या फिर निगेटिव में यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा। यानी फंडामेंटली इसमें कुछ भी नहीं है। इसको आप फंडामेंटली चैलेंज स्टॉक्स बोल सकते हैं, जहां पे इसका बेस कुछ भी नहीं है और विदाउट एनी बेस इस तरह का मोमेंटम दिखाना, ये सिंपल बताता है कि वहां पे जबरदस्त गेम किया गया है। और इस गेम को समझने के लिए यहाँ पे हम इसके प्रमोटर्स होल्डिंग को भी देखना चाहेंगे, वहां से आपको पूरा पिक्चर क्लियर समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे अब हम क्रिसेंडा सॉल्यूशंस लिमिटेड के प्रमोटर्स होल्डिंग को देखते हैं और ये देखने के बाद आपको सारा कुछ समझ में आ जाएगा कि स्टॉक्स में हुआ क्या है। तो अगर आप यहाँ पे प्रमोटर्स के शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखें, सबसे पहले जून 2021 की यहाँ पे बात कर रहे हैं, इसका जो प्रमोटर्स परसेंटेज होल्डिंग था वो था आपका 30.12%, इतना परसेंट स्टेक प्रमोटर्स के पास था। सितंबर 2021 में भी कोई चेंज नहीं हुआ, आपका 30.12% स्टेक प्रमोटर्स के पास बना हुआ था। लेकिन उसके बाद दिसंबर 2021 का जैसे ही हम डाटा देख रहे हैं, प्रमोटर्स होल्डिंग ड्रेस्टिकली डिक्रीज हुआ है, 30.12% से डिक्रीज होके सिर्फ आपका रह गया 8.42%। इतना जबरदस्त प्रमोटर्स ने यहाँ पे इसको एबेंडन किया, प्रमोटर्स ने यहाँ पे जबरदस्त तरीके से बाहर निकला। अब गेम यहीं पे खत्म नहीं हुआ। उसके बाद जैसे ही हम अगले क्वार्टर की बात करते हैं मार्च 2022 की, तो यहाँ पे प्रमोटर्स टोटली बाहर निकल चुके हैं, यानी प्रमोटर्स ने कंपनी को छोड़ दिया है, कंपनी से प्रमोटर्स भाग चुके हैं। लिटरली आप ये लैंग्वेज यूज कर सकते हैं। यानी जिस टाइम में स्टॉक का शेयर प्राइस काफी ऊपर ट्रेड कर रहा था, काफी ऊपर था, उसी टाइम क्या किया प्रमोटर्स ने, यहां से कल्टी मार लिया, यहां से बाहर निकल चुके हैं। अब ये क्या दिखा रहा है, ये टोटली का टोटली यहाँ पे गेम दिखा रहा है। ये गेम यहीं पे खत्म नहीं हुआ। यहाँ पे एक और चीज आपको देखना है, तो यहाँ पे अगर हम पब्लिक शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखें तो जून 2021 में यहाँ पे था आपका 69.86%, जो कि आपका मार्च 2022 में या फिर जून 2022 में इंक्रीज होके हो गया 99.91%। यानी प्रमोटर्स यहां से टोटली बाहर निकल चुके हैं और पूरा का पूरा स्टेक किसके पास चला गया, पूरा का पूरा स्टेक पब्लिक के पास चला गया, रिटेल ट्रेडर के पास पूरा का पूरा स्टेक चला गया। और अब यहां पे इस शेयर का प्राइस नीचे गिरना स्टार्ट कर दिया है। यानी प्राइस को मैनिपुलेट करके ऊपर ले जाया गया, फिर वहां से प्रमोटर्स ने इसको डंप कर दिया और उसके बाद सिर्फ रिटेल ट्रेडर यहाँ पे फंस के रह चुके हैं। और अगर आप यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो पूरा का पूरा आपको यहाँ पे रिटेल ट्रेडर ही देखने को मिलेगा, प्रमोटर्स का कोई नामो निशान नहीं है और डीआई और एफआई तो ऐसे स्टॉक्स में दूरी बना के रखते हैं। तो यहाँ पे टोटल क्या गेम किया गया, यहाँ पे प्रमोटर्स या फिर इसको OPERATORS भी बोल सकते हैं, उसके द्वारा यहाँ पे जबरदस्त गेम किया गया और इसी के लिए इस प्राइस को सबसे पहले पंप करके ऊपर ले जाया गया, यानी 50 पैसे से 50 रुपए तक पहुंचाया गया। फिर वहां पे प्रमोटर्स के द्वारा पूरी तरीके से डंप किया गया, खाली कर दिया गया और प्रमोटर्स यहां से भाग के चले गए। अब वापस से हम इसके शेयर प्राइस पे जाना चाहेंगे, इसके चार्ट पे आना चाहेंगे, तो वापस से हम इसके चार्ट पे आ गए। अगर आप इसके चार्ट को देखें तो देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पे सबसे पहले PUMPING किया गया और यहाँ पे PUMPING करके प्राइस को ऊपर ले जाया गया, फिर यहाँ पे OPERATORS के द्वारा डंप किया गया। तो एक टाइम पे इसका शेयर लगभग फिफ्टी रुपीज करीब ट्रेड कर रहा था और अभी ये आपका लगभग थर्टी फाइव के रुपीज के करीब ट्रेड कर रहा है और बहुत जल्दी वापस आके वापस से फिफ्टी पैसे के करीब आता हुआ दिखेगा। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं कि वापस से ये फिफ्टी पैसे करीब आएगा, क्योंकि अगर हम इसका ट्रैक रिकॉर्ड उठा के देखें तो ऐसा पहली बार नहीं हुआ, इससे पहले भी कई बार इस तरह का गेम यहाँ पे किया जा चुका है। इससे पहले भी अगर आप देखें तो लगभग आपका दो हज़ार तेरह से पंद्रह के बीच में देख सकते हैं यहाँ पे प्राइस आपका लगभग सिक्सटी रुपीज करीब गया था और वापस से वहां से प्राइस आपका गिरना स्टार्ट किया और गिरा है तो कितने दिनों में, लगभग आपका सेवन ट्रेडिंग सेशंस में प्राइस गिर के वापस से रुपीज से कन्वर्ट होकर ये पैसे में आ गया, फिफ्टी पैसे करीब ट्रेड करने लग गया। और उसके बाद दो हज़ार सोलह से लेके लगभग आपका दो हज़ार इक्कीस मिड तक, यानी लगभग आपका फोर टू फाइव ईयर्स या फिर आप ले सकते हैं ऑलमोस्ट फाइव टू सिक्स ईयर्स, इसी के करीब ट्रेड किया, यानी आपका पचास पैसे के करीब ही मूव करता रहा, पचास पैसे से एक दो रुपए करीब ही ये आपका मूव करता रहा, ज़्यादा कोई मोमेंटम देखने को नहीं मिला। एकाएक यहाँ पे गेम किया गया, यहाँ पे आपका PUMPING और DUMPING किया गया, फिर प्राइस को ऊपर ले जाया गया और वहां पे जबरदस्त तरीके से बड़े-बड़े OPERATORS के द्वारा प्रॉफिट बनाया गया। तो जब भी इस तरह का ट्रैक रिकॉर्ड वाला आपको स्टॉक्स दिखे और जब भी उसके प्रमोटर्स के बारे में ज़्यादा इंफॉर्मेशन ना मिले या फिर प्रमोटर्स का ट्रैक रिकॉर्ड खराब हो, तो ऐसे स्टॉक से आपको दूरी बना के रखना है, ऐसे स्टॉक्स को अपने वॉच लिस्ट में भी नहीं रखना, इसके बारे में डिस्कस करना भी गलत ही होगा। तो ऐसे स्टॉक से आपको दूरी बना के रखना। अब इसके बारे में इंफॉर्मेशन क्यों दे रहा हूं, क्यों मैं बात कर रहा हूं, इसलिए बात कर रहा हूं क्योंकि जो छोटे-छोटे रिटेल ट्रेडर होते हैं वो यहाँ पे ट्रैप में फंस जाते हैं, क्योंकि उनको बताया जाता है कि ये सारा पेनी स्टॉक्स है जो कि मल्टीबैगर बन सकता है, जो कि आपको ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है। लेकिन उसी लालच में रिटेल ट्रेडर यहाँ पे एंट्री करते हैं, चाहे यूट्यूब चैनल पे बताया जाए या फिर अलग-अलग प्लेटफॉर्म के जरिए न्यूज़ चैनल पे या फिर कॉल्स करके या मैसेज करके, बहुत सारे तरीके होते हैं, लोग इन्फ्लुएंस करते हैं इन सारे स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करने को। और रिटेल ट्रेडर छोटे-छोटे यहाँ पे फंस जाते हैं, ट्रैप हो जाते हैं, अल्टीमेटली उनको नुकसान उठाना पड़ता है और भारी भरकम लॉस में यहाँ से बाहर निकलते हैं। इसलिए इस तरह के शेयर से आपको दूरी बना के रखना है।
और जनरली आपको पेनी स्टॉक से बाहर ही रहना, क्योंकि पेनी स्टॉक्स आपको एक लाख में कोई एक आपको मल्टीबैगर बनता है, लेकिन वहां पे लॉसेस के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, इसलिए इन सब स्टॉक से आपको दूरी बना के रखना। और इस स्टॉक के बारे में डिस्कस करने का मतलब यही था कि आपको इस तरीके का जो PUMPING और DUMPING GAME होता है, इस तरह के PUMPING और DUMPING GAME से आगे बचना है। और जब तक कोई स्टॉक्स का फंडामेंटली स्ट्रांग ना हो तब तक उसमें आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना और ट्रेडिंग भी वहां से दूरी बना के रखना, ट्रेडिंग भी करना वहां पे अवॉइड करना। उम्मीद करते हैं कि जो चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो चीज़ आप तक पहुंच गया होगा, वो मैसेज आप तक पहुंच गया होगा। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इस तरह के और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे और वो वीडियो मिस नहीं होगा अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को दबा देंगे तो। तो बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।